Hello students, today topic chapter 7th natural hazards and disaster. Natural hazards और डिजास्टर क्या होते हैं, ये आप लोगों ने देखा होगा कि बार-बार हमारे अर्थ सरफेस पे स्पेसिफिक रीजन पर कभी अर्थक्वेक आते रहते हैं, कभी साइक्लोन आते रहते हैं, कभी सुनामी। ये नेचुरल प्रोसेस होते हैं, नेचुरल चेंज होते हैं, बट इनका इफेक्ट ह्यूमन बीइंग पर पड़ता है, उसकी लाइफ और प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉयड होती है, तो उससे बड़े पैमाने पर आर्थिक और मानवीय नुकसान होता है। ये प्राकृतिक आपदाएँ कौन-कौन से रीजन पर आती हैं, कौन-कौन सी ये होती हैं, कहाँ-कहाँ पर इनका प्रभाव पड़ता है और ये डिजास्टर के रूप में किस प्रकार से कन्वर्ट होती हैं, इस लेसन में इन्हीं के बारे में बताया गया है। तो इसमें हम पढ़ते हैं सबसे पहले what is hazards. Hazards क्या है? Change the effect of human adversely are called natural hazards. मानव पर दुष्प्रभाव डालने वाले जो नेचुरल चेंज होते हैं, प्राकृतिक जो परिवर्तन होते हैं, उन्हें हम नेचुरल हैजार्ड्स कहते हैं। Natural change that affect human adversely are called natural hazards. Main example of natural hazards are volcanic eruptions, earthquake, sea quake. Sea quake को सुनामी का नाम से भी हम जानते हैं, droughts, floods, cyclones, soil erosion, vegetations, deflations, soil degradations, mud flow, snow avalanches. Snow avalanches means होता है स्नो का, बर्फ़ का ढलान की ओर अचानक से खिसक जाना and other similar phenomena. Such hazards are caused by the natural force. ये अधिकतर जो होते हैं वो प्राकृतिक शक्तियों के कारण से ही होते हैं, नेचुरल फोर्स के कारण से होते हैं। However, man's unwanted activity increase the impact of natural hazards on the human being. परंतु मनुष्य भी अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए अनवांटेड एक्टिविटी करते हैं, जिसके कारण से भी इनका इफेक्ट जो है वो इंक्रीज हुए हैं, इनके प्रभाव जो है वो धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। जैसे ग्लोबल वार्मिंग की कंडीशन है, सॉइल डिग्रेडेशन है, वाटर पोल्यूशन है, ये भी हमारे लिए नेचुरल हैजार्ड्स का ही काम करते हैं। तो इसमें हम पढ़ते हैं सबसे पहले बुक के अंदर आप देखिए, you might have read about tsunami और seen in the image of the horror on television set immediately after it happened. आपने कई बार देखा होगा कि सुनामी के बारे में पढ़ा है और टेलीविज़न पर बहुत से बार जो है इनकी इमेज वगैरह भी देखी होंगी। इनके आने के बाद ये कितने अधिक भयानक हो जाते हैं, ख़तरनाक हो जाते हैं, जिससे लार्ज स्केल्स पर लाइफ और प्रॉपर्टी जो है वो डैमेज हो जाती है। You may also be aware of the serve earthquake in the Kashmir on the both side of the line of control. आप लोगों ने देखा होगा कि जम्मू कश्मीर में नियंत्रण रेखा जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसके दोनों तरफ जो भूकंप आए थे उससे कितने ही पैमाने पर लाइफ और प्रॉपर्टी दोनों कंट्री की जो है वो लॉस हुई थी, पाकिस्तान की और इधर जो है वो भारत की। तिब्बत रीजन्स के अंदर भी इसका बड़ा नुकसान हुआ था। The damage cause to human life and property during this episode has moved us all. जब इस प्रकार की घटना घटित होती है तो उससे बड़े पैमाने पर जान और माल का नुकसान होता है और ये हम सबको हिला करके रख देते हैं। Have moved us all, कि हम सबको ये हिला करके रख देते हैं। जितनी भी ह्यूमन टेक्नोलॉजी होती है, जितना भी ह्यूमन डेवलपमेंट होता है, वो सब धरा का धरा रह जाता है, उसका कोई यूटिलाइज नहीं हो पाता है। What are these as phenomena and how they cause? What are What are these as phenomena, ये घटनाएँ किस प्रकार घटित होती हैं, and how they are caused, और इसके कारण क्या होते हैं। ये हमारे माइंड के अंदर क्वेश्चन आने लग जाते हैं कि ये क्या है और ये कैसे घटित होता। How can we save our self, हम अपने आप को इनसे कैसे बचा बचा सकते हैं। These are some question which come to our mind, ये हमारे दिमाग के अंदर आते रहते हैं। This chapter will attempt to analysis some of these question. ये चैप्टर है वो इन्हीं प्रकार के जो क्वेश्चंस हैं जो हमारे माइंड में आते रहते हैं कि ये घटनाएँ कैसे घटित होती हैं, इनसे कैसे बचा जाना चाहिए, इनके क्या कारण हैं, इनकी जानकारी और विश्लेषण हमें हम इस चैप्टर के अंदर करेंगे। इसमें आप देखिए, change is the law of nature, ये इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है, इसको ध्यान से सुनना है आपको। Change is law of nature, परिवर्तन होना प्रकृति का नियम है। मीन्स जब से हमारे यूनिवर्स का, हमारे अर्थ सरफेस का फॉर्मेशन हुआ है, तब से लेकर के आज तक लगातार इसमें क्या हो रहे हैं, चेंजेज हो रहे हैं। हमारी अर्थ सरफेस है और हमारा यूनिवर्स है, कभी भी स्टेबल नहीं रहा है, स्थिर नहीं रहा है। इसमें एवरी टाइम एवरी पीरियड जो है वो चेंजेज हो रहे हैं और होते रहे हैं, आगे भी होते रहेंगे। It is continuous process that goes to uninterruptedly involving phenomena. यह एक लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, बिना किसी रुकावट के लगातार। Big and small, material and non material that make our physical and social cultural environment. इनमें सभी टाइप के कोई छोटी चेंजेज होते रहते हैं, कोई बड़े चेंजेज होते रहते हैं, कुछ जो हैं वो मटेरियल में भी होते हैं, कुछ नॉन मटेरियल में भी होते हैं। इन सबसे हमारा जो फिजिकल और सोशल कल्चरल एनवायरनमेंट का फॉर्मेशन भी होता है। ये हमारे सभी प्रकार के जो चेंजेज होते हैं, छोटे बड़े पदार्थ अपदार्थ, इन सब के अंदर जो चेंज होते रहते हैं, इन्हीं से हमारा प्राकृतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक पर्यावरण जो है वो प्रभावित होता है और उसका निर्माण भी होता है। It is a process present everywhere with variation in term of magnitude, intensity and scale. ये प्रोसेस जो होता है वो हर जगह पर होता है, लेकिन ये अलग-अलग होता है। Variation in term of magnitude, magnitude means होता है कि इसकी जो परिणाम होते हैं, जो इसका कॉन्सिक्वेंस होते हैं, तो उनके अनुसार इनमें चेंजेज होते रहते हैं। इंटेंसिटी मीन्स होता है इसकी सघनता, इसकी डेंसिटी, कि ये कितनी बड़े पैमाने पर होते हैं, कितनी गहनता से होते हैं और स्केल का अर्थ होता है इसका पैमाना कि कितने स्केल एरिया को या कितने रीजन को ये अफेक्टेड करते हैं, ये अलग अलग क्षेत्र के अंदर अलग अलग होते हैं। जैसे कि किसी भी मेट्रोपॉलिटन सिटी के अंदर कोई भी नेचुरल हैजार्ड्स कंडीशंस क्रिएट होती है तो उससे लार्ज स्केल्स के ऊपर जो है लाइफ और प्रॉपर्टी डैमेज होती है, लेकिन अगर वही हैजार्ड्स जो है वो किसी डेजर्ट रीजन के अंदर होता है तो वहाँ पर इसका कोई भी बैड इफेक्ट नहीं होता। तो इस प्रकार से ये स्थान और समय के अनुसार जो है वो अलग अलग होते रहते हैं। इनका जो इफेक्ट होता है वो अलग अलग स्थान पर अलग अलग होता है। Change can be a gradual gradual and slow process. Change जो होता है वो या तो स्लो होता है या तेज़ी से, ग्रेडुअल मीन्स होता है तेज़ी से, स्लो मीन्स धीरे धीरे होता है। Like the evolutions of the landforms and organism and it can be as the sudden and swift. इसमें बताया गया है कि जो ये प्रक्रिया हो रही है, जो ये बदलाव हो रहे हैं, ये धीमी गति से भी हो सकते हैं या तेज़ गति से भी हो सकते हैं। जैसे कि हमारे जो लैंडफॉर्म्स हैं और ऑर्गेनिजम्स हैं, इनमें जो बदलाव होते हैं वो धीरे धीरे होते हैं, स्लो स्लो स्पीड से ही होते हैं। And it can be as the sudden, लेकिन कुछ जो बदलाव होते हैं वो तेज़ी से आते हैं, जिनका इफेक्ट है वो सडनली हमें दिखाई देता है। एज वोल्केनो इरप्शन, जैसे कि ज्वालामुखी विस्फोट होता है, सुनामी, अर्थक्वेक एंड लाइटिंग्स जो होते हैं, इनका इफेक्ट जो है वो तेज़ी से होता है, etcetera. Similarly it may remains confined to a smaller area occurring within a few seconds like the hailstorm, tornado and dust, dust storm. इसी प्रकार इसका प्रभाव छोटे क्षेत्र तक भी सीमित रहता है, एक स्मॉलर एरिया तक ही रहता है, जबकि कुछ होते हैं उनका बड़ा इफेक्ट हो जाता है, जैसे कि किसी रीजन्स के ऊपर डस्ट स्टॉर्म आते हैं, आंधी के तूफान आते हैं। इसी टाइप से हेल स्टॉर्म्स हो जाते हैं, जैसे कि ओलावृष्टि हो जाती है। इसी टाइप से टोर्नेडो जो हैं, साइक्लोन्स टाइप के होते हैं, ये टोर्नेडो आते हैं। तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो अलग अलग रीजन पर अलग अलग होती हैं। कुछ बड़े एरिया पर अफेक्ट डालती हैं, कुछ छोटे एरिया पर डालती हैं। तो अर्थक्वेक होते हैं, लाइटिंग होते हैं, सुनामी वगैरह होती है, वोल्केनिक इरप्शंस होते हैं, हेल स्टॉर्म्स, टोर्नेडो वगैरह जो होते हैं, ये एक इनका एरिया होता है, कुछ बड़े लेवल पर होते हैं, कुछ छोटे लेवल पर। And it can also have global dimension, जबकि कुछ जो होते हैं वो ग्लोबल लेवल्स के होते हैं, जैसे ग्लोबल वार्मिंग है, depletion of the ozone layer है, इनका पूरे हमारे यूनिवर्स पर इफेक्ट होता है, इनके पूरे ग्लोबल लेवल पर इसका इफेक्ट होता है। जबकि जो आपकी अर्थक्वेक है, सुनामी है, लाइटिंग है, हेल स्टॉर्म है, टोर्नेडो है, डस्ट स्टॉर्म है, ये एक स्पेसिफिक रीजन्स के अंदर ही होते हैं, जिनका इफेक्ट छोटे एरिया पर होता है, जबकि ग्लोबल वार्मिंग और डिप्लेशन ओजोन लेयर जो है इनका इफेक्ट एक बड़े लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर इनका प्रभाव होता है। Beside these change have different meaning for different people. इनके जो मीनिंग होते हैं, जो अर्थक्वेक होते हैं, सुनामी आते हैं, हेलस्टॉर्म होते हैं, इनके जो अर्थ होते हैं वो भी भिन्न भिन्न लोगों के लिए भिन्न भिन्न होते हैं, डिफरेंट पीपल्स और डिफरेंट इनके मीनिंग्स होते हैं। It depend upon the perspective on task while trying to understand them. यह इनको समझने की कोशिश करने वाले व्यक्ति के दृष्टिकोण पर निर्भर होता है कि वह इनको किस वे के अंदर समझते हैं, किस तरीके से इनको समझते हैं। From the perspective of the natural change are value neutral. कोई इनको प्राकृतिक दृष्टिकोण से समझता है तो ये वैल्यू न्यूट्रल्स होते हैं, यानी कि इनकी कोई वैल्यू नहीं होती है, वैल्यू निरपेक्ष ही होते हैं, तटस्थ होते हैं। These are neither good nor bad, ना ही ये बहुत अच्छे होते हैं ना ही बहुत बुरे होते हैं। But for the human perspective, अगर इसको हम मानव के दृष्टिकोण से देखते हैं, these are value loaded, तो ये मूल्य सापेक्ष होते हैं। यहाँ पर वैल्यू न्यूट्रल थे यानी मूल्य निरपेक्ष थे, उनका कोई मूल्य नहीं था, तटस्थ था। जबकि ह्यूमन बीइंग के रूप में अगर इसी नेचुरल डिजास्टर को हम समझते हैं कि इनकी ह्यूमन वैल्यू क्या होती है, तो ये मूल्य सापेक्ष होते हैं, यानी इनकी, इनका जो मूल्य होता है वो बहुत बड़ा होता है। There are some change, जैसे कि इसके अंदर हम देखते हैं, जैसे कि इसमें हम देखते हैं कि नेचुरल प्रोसेस होते हैं जिसके कारण से इनमें नेचुरल पर ना ही बुरा प्रभाव होता है ना ही अच्छा प्रभाव होता है। जबकि किसी रीजन्स के ऊपर अर्थक्वेक आ जाता है तो उसका उस रीजन्स के ऊपर बैड इफेक्ट होता है, वहाँ उसके बड़े पैमाने पर लाइफ और प्रॉपर्टी डैमेज हो जाती है। तो इसमें दिया गया है कि ह्यूमन पर्सपेक्टिव के अंदर ये वैल्यू लोडेड होते हैं, यानी कि मूल्य सापेक्ष होते हैं, इनका बहुत अधिक मूल्य होता है, जबकि नेचुरली प्रोसेस से इनका कोई अच्छा और बुरा प्रभाव नहीं होता। There are some change of the desirable and good like these change of season and ripening of fruit.
जैसे कि ऋतुओं में परिवर्तन होना और फलों का जो पकना है, ये अच्छे परिवर्तन माने जाते हैं। जबकि earthquake, flood, war that are considered bad और अनडिजायरेबल। जबकि कहीं पर अर्थक्वेक की कंडीशंस हो जाती है, फ्लड की कंडीशंस हो जाती है, युद्ध वगैरह हो जाते हैं, तो हम इनको अनडिजायरेबल मीन्स बहुत अच्छा नहीं मानते हैं, ये हमारे लिए उपयोगी नहीं होते हैं, हमारे पक्ष के अंदर ये नहीं होते हैं, तो इनको हम क्या मानते हैं, ह्यूमन के लिए इनको अनफेवरेबल मानते हैं। आगे देखते हैं, in this chapter we will read about some the change. इस चैप्टर के अंदर हम कुछ ऐसे परिवर्तनों को अंडरस्टैंडिंग करते हैं, रीड करते हैं, समझते हैं जो मानव के लिए बुरे माने जाते हैं। Some are the change which are considered bad and have haunted humankind for a long time, जो मनुष्य को लंबे समय से प्रभावित कर रहे हैं और उनको डरा रहे हैं, वो बुरे माने जाते हैं। हैंटेड मीन्स डराने वाले ह्यूमन काइंड को। Disaster in general and natural disaster is particular. सामान्यतः आपदा और विशेष रूप से प्राकृतिक आपदाओं से मानव हमेशा ही डर करके रहा है, वो इनको जो है वो डिसलाइक करता रहा है और ये सब चीज़ें हैं वो ह्यूमन बीइंग को फेयर्डेड करती रही है, उनको डराती रही हैं। Disaster in general and natural disaster is particular are some such change that are always dislike and feared by humankind, कि ये मनुष्य को हमेशा से ही भयभीत करने वाली हैं, मनुष्य इनसे सदा से ही भयभीत रहा है। For a long time geographical literatures view disaster as a consequence of natural force. Geographical literature जो भौगोलिक साहित्य है में आपदाओं और प्राकृतिक बलों के जो प्राकृतिक आपदाएँ होती हैं उनको हम प्राकृतिक फोर्स का ही एक रीजन मानते हैं कि ये जितने भी हमारे नेचुरल disasters होते हैं ये नेचुरल फोर्स के कारण से ही आते हैं। And human being were treated as innocent and helpless victim in front of the might force of nature. और मानव को इनका अबोध और ऐसी असहाय शिकार हमेशा से ही वो रहा है। इनोसेंट मीन्स अबोध एंड हेल्पलेस और बिना उसको सहायता लिए हुए है, यानी कि वह बिना किसी अपनी और मनुष्य हमेशा से ही इनके साम-, सामने जो है वो कमज़ोर रहा है और मनुष्य पर इनका बुरा प्रभाव पड़ता रहा है। But natural force are not the only causes of disaster. परंतु प्राकृतिक कारक ही हमेशा प्राकृतिक आपदाओं का कारण नहीं रहे हैं। जो नेचुरल फोर्स होते हैं are not the only causes of disaster. प्राकृतिक बल ही, प्राकृतिक शक्तियाँ ही हमेशा इनका कारण नहीं रही है। Disaster are also caused by some human activity. Disaster जो होते हैं वो कुछ ह्यूमन एक्टिविटी के कारण से भी होते हैं। They are some activity carried by human being that are directly responsible for disaster. इसमें मनुष्य की जो अवांछित गतिविधियाँ होती हैं, अनवांटेड जो एक्टिविटी होती हैं, वो डिजास्टर का कारण बन जाती हैं। जैसे कि इसमें दिया गया है भोपाल गैस ट्रेजेडी 1984 के अंदर जो 2 और 3 दिसंबर की रात को हुआ था। 1984 भोपाल गैस ट्रेजेडी जो था ये हुआ था। इसी प्रकार से चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर यूक्रेन के अंदर ये हुआ था 1986 के अंदर। जो न्यूक्लियर पावर प्लांट थे इनके अंदर जो है वो एक्सप्लोजन्स हो गया था, विस्फोट हो गया था, जिसके कारण से ये यूक्रेन के अंदर 1986 के अंदर इस प्रकार की घटना हुई। वर रिलीज ऑफ CFC और ह्यूमन बींग्स जो है अपनी इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन और अदर एक्टिविटीज़ के कारण से क्लोरोफ्लोरोकार्बन है वो लार्ज स्केल के अंदर रिलीज कर रहा है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग की कंडीशन क्रिएट हो रही है। And increase of the green house gases, और जो हमारी ग्रीन हाउस गैसें हैं जिससे हमारे अर्थ का टेम्परेचर फास्टली इंक्रीज हो रहा है, जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो रहा है, नॉर्मल टेम्परेचर जो अर्थ का है उसमें तेज़ी से वृद्धि हो रही है। Environmental pollutions like noise, air, water and soil are some of the disaster which are caused directly by the human action. जो हमारे नॉइस पोल्यूशन है, इसी प्रकार से हमारा जो एयर पोल्यूशन है, वाटर पोल्यूशन है, सॉइल डिग्रेडेशन है, ये सारे जो हमारे डिजास्टर क्रिएट हो रहे हैं वो सारे ह्यूमन की अनवांटेड एक्टिविटीज़ के कारण से हो रहे हैं। There are some of the activities of human being that accelerate of the intense, intensify disaster indirectly.
कुछ मानवीय गतिविधियाँ जो होती हैं ये डायरेक्ट रूप से इन आपदाओं को बढ़ावा देती है, डायरेक्ट रूप से इनको जो है वो इनकी इंटेंसिटी को इंक्रीज कर देती है, इनके घनत्व को बढ़ा देती है। Landslide and floods due to deforestation, human being industrialisation, urbanisation और अदर इकोनॉमिक एक्टिविटी के कारण फास्टली हमारे जो फॉरेस्ट एरिया है उनको डिस्टॉर्ट कर रहे हैं, जिसके कारण से लैंडस्लाइड और फ्लड की कंडीशंस क्रिएट हो रही है। अनसाइंटिफिक लैंड यूज, अवैज्ञानिक तरीके से जो है वो हम भूमि का यूज कर रहे हैं, जिससे हमारे सॉइल डिग्रेडेशंस और सॉइल इरोजन्स की प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। And constructions activities in the fungal area are some of this the disaster that are the result of the indirect human action. इसी प्रकार से लैंडस्लाइड है, बाढ़ है और जो हमारी भूमि है वो फास्टली डिग्रेड हो रही है, उसकी फर्टिलिटी पावर है वो डिक्लाइन हो रही है। ये सारी जो है वो मनुष्य की अनवांटेड एक्टिविटीज़ के कारण से ही प्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्ट रूप से क्रिएट हो रही हैं, उत्पन्न हो रही हैं। Can you identify some other human activity going on in and around your neighbourhood and schools that can lead to disaster in the near future? क्या आप इस प्रकार की कुछ जो आपदाएँ हैं जो आपके पड़ोस में, आपके स्कूल के आसपास जो है वो चल रही हैं, जिससे हमारा डिजास्टर क्रिएट हो, हो सकता है या फिर जो हमारे लैंड डिग्रेडेशंस, लैंडस्लाइड्स, अर्थक्वेक वगैरह के कारण बन सकते हैं। जैसे आप देखते हैं कि बहुत सारे जो आपके नियर बाई एरिया में माइनिंग हो रही होती हैं, माइनिंग से हमारा डिफॉरेस्टेशन हो रहा होता है या इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा होता है, तो इससे ग्लोबल वार्मिंग की कंडीशंस क्रिएट हो रही हो सकती हैं। लार्ज स्केल में माइनिंग होने से वहाँ पर अर्थक्वेक की कंडीशन क्रिएट हो सकती है। इसी टाइप से जो है वो अनवांटेड जो वेस्टेज होता है उसको कलेक्ट करने से क्लोरोफ्लोरोकार्बन वहाँ से रिलीज हो रही होती है। लार्ज स्केल्स पर उस रीजन्स के अंदर जो है वो इंडस्ट्रियलाइजेशन होने से भी वहाँ पर लार्ज स्केल के अंदर है एयर पोल्यूशन की की कंडीशंस क्रिएट हो रही होती हैं। ये हमारे आसपास के क्षेत्रों में लगातार होते रहते हैं। Can you suggest some measure to prevent it? इनको कम करने के लिए क्या आप कुछ सुझाव दे सकते हैं, कुछ उपाय बता सकते हैं? तो इसमें क्या है कि हमें फॉरेस्टेशन करना चाहिए, नेचुरल प्रोसेस के अकॉर्डिंग ही हमें माइनिंग करनी चाहिए, इंडस्ट्रियलाइजेशंस के अंदर जो एयर पोल्यूशंस हो रहा है तो उसको जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं उनको फ़िल्टर फ़िल्टर करके ही एयर के अंदर उनको रिलीज़ करने चाहिए। तो इस प्रकार के कुछ प्रोसेस हैं वो अपना करके और हम इनको प्रिवेंट कर सकते हैं, इनमें कुछ बचाव कर सकते हैं। It is a common experience that human made disaster have increase both in their numbers and magnitude over the year and concreted efforts are on the various level to prevent and the minimize their occurrence. यह सत्य है कि पिछले कुछ सालों से मानव की जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं उनको बढ़ाने में लगातार महत्वपूर्ण योगदान रहा है। Created efforts of the various levels of the prevent of minimize तो अब इनके जो वृद्धि के अंदर मनुष्य अपनी अनवांटेड एक्टिविटी के कारण से इन प्राकृतिक आपदाओं की संख्या में वृद्धि कर रहा है तो इसके स्तर से हमें बचने के लिए प्रयास किए जाने चाहिए और उनको बचाने के लिए वो लगातार प्रयत्न भी कर रहा है। Though the success has been only nominal so far it is possible to prevent some of this disaster created by human action. ऐसी घटनाओं से बचने के लिए मनुष्य लगातार है, वो निरंतर प्रयत्न कर रहा है। यद्यपि इस संदर्भ में अब तक सफलता ना मात्र की ही हमें मिली है, बहुत ही कम मात्रा के अंदर सफलता इसमें हमें मिली है। परंतु इन प्राकृतिक आपदाओं में से कुछ का निवारण संभव है, जिसको हम आसानी से जो है वो कम कर सकते हैं। Though the success that has been only nominal so far कि जो हम इनको मिनिमाइज़ करने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं, उनमें सफलता जो है वो हमें नॉमिनल मिली है, बिल्कुल नाममात्र की मिली है। It is possible to prevent some of the disaster created by human being. मनुष्य द्वारा जो प्राकृतिक आपदाएँ उत्पन्न की जाती हैं, इनको हम कम करने के लिए प्रयास करते हैं। As oppose oppose to this very little is possible to prevent natural disaster. इनके जो प्रभाव होते हैं, इनका जो असर होता है, उनको कम करने के लिए हम जो काम कर रहे हैं, उसमें सबसे अच्छा जो तरीका है therefore the best way out is the emphasis of the natural disaster mitigation and management. तो इसके लिए सबसे अच्छा जो उपाय है वो क्या है कि इनके असर को कम करना नेचुरल डिजास्टर मिटिगेशंस के इनके प्रभाव को कम करना एंड द मैनेजमेंट और उनका उचित प्रबंधन करना कि जो भी नेचुरल डिजास्टर अकर्ड होते हैं, उत्पन्न होते हैं, उनको हम रोक नहीं सकते हैं, उनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, लेकिन जब ये डिजास्टर क्रिएट हो जाते हैं तो इनके प्रभाव को कम करने के लिए हम एक अच्छी मैनेजमेंट व्यवस्था, एक प्रबंधन व्यवस्था कर सकते हैं कि कहीं पर अर्थक्वेक हो जाए तो लोगों को वहाँ से कैसे बचाना चाहिए, साइक्लोन हो जाए तो कैसे बचाना चाहिए, फ्लड की कंडीशन क्रिएट हो जाती है तो कैसे बचाना चाहिए। तो इसके प्रभाव को कम करने, मिटिगेशंस इफ़ेक्ट को रिड्यूस करने, डिजास्टर के इफ़ेक्ट को रिड्यूस करने के लिए और अच्छे प्रबंधन के तरीके अपना करके हम इनसे बच सकते हैं, इनके प्रभाव को हम कम कर सकते हैं। Establishments of the national institutes of disaster management, इसके लिए हमें भारतीय राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्था की स्थापना करनी चाहिए, जैसे भारत के अंदर किया गया है। Earth summit at Rio de Janeiro Brazil 1993, इसी प्रकार से उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर रियो डी जेनेरो ब्राज़ील के अंदर जो हमारी अर्थ समिट हुई थी, पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था। तो इस प्रकार के वर्ल्ड के सभी कंट्री आपस में मिलकर के एक और इस प्रकार के कुछ अच्छे जो मैनेजमेंट और मिटिगेशंस के जो उपाय हैं वो ढूँढने चाहिए, इनके प्रभाव को कम करने के उपाय को ढूँढने चाहिए। इनमें 1994 एट योकोहामा जापान, इसी प्रकार से उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर जापान के योकोहामा शहर के अंदर भी आपदा प्रबंधन से संबंधित जो है वो समिट हुई थी, एक शिखर सम्मेलन हुआ था। Etcetera are some of the concrete steps towards this directions initiated at different level. जो वे संगठन हुए इसके लिए कठोर स्टेप लिए गए, कंक्रीट स्टेप्स लिए गए, एक निर्णायक जो कदम हैं वो लिए उठाए गए जिसके कारण से हम इनके प्रभावों को कम कर सकते हैं। तो ये हमने पढ़ा कि किस प्रकार से ये अर्थक्वेक जो होते हैं ये ह्यूमन बीइंग के लिए हार्मफुल होते हैं और ह्यूमन बीइंग्स जो है वो सदा से ही इनके सामने है वो निर्बल रहा है, वो अपने आप को कमज़ोर महसूस करता रहा है धीरे धीरे ह्यूमन एक्टिविटी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ साथ इन डिजास्टर्स को बढ़ावा दे रहे हैं। तो इनमें सभी कंट्री को सामने आकर के, सभी देशों को सामने आकर के अपनी एक अर्थ समिट वगैरह बना करके इनके लिए एक बेटर प्लान तैयार किया जाए, जिससे कि इनके इफ़ेक्ट को कम किया जा सके, क्योंकि इनको हम रोक नहीं सकते हैं, केवल इनको अच्छे मैनेजमेंट और प्रबंधन करके इनके प्रभाव को कम कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं, most often it observe that scholars use disaster and natural hazards are interchangeable, both are related phenomena. ये देखा गया है और बहुत सारे हमारे जो स्कॉलर्स हैं, विद्वान जो हैं, वो प्राकृतिक संकट शब्द का इस्तेमाल एक दूसरे के हैजर्ड्स एंड डिजास्टर वर्ड का यूज है वो एक दूसरे के इंटरचेंजेबल के रूप में करते हैं, एक दूसरे के अंतर संबंध के रूप में ही करते हैं कि ये दोनों जो हैं एक दूसरे से संबंधित हैं। Yet quite distinct from each other, परंतु ये एक दूसरे से डिफरेंट है, इनमें काफ़ी अंतर है। Hence it is necessary to distinguish between the two, इसलिए यह ज़रूरी हो जाता है कि दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन बन जाता है, what is difference between natural hazards and disaster. तो ये सिंपल से तरीके से मैं समझा देता हूँ। नेचुरल जो हैजर्ड्स होते हैं वो नेचुरल फोर्स के थ्रू अकर्ड्स होते हैं, इनकी उत्पत्ति होती है। लेकिन जब इन नेचुरल हैजर्ड्स का इफेक्ट ह्यूमन लाइफ और प्रॉपर्टी पर होता है, एक लार्ज स्केल्स का एरिया जो है वो इसके अंडर कवर्ड हो जाता है, तो ये डिजास्टर बन जाते हैं। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि नेचुरल जो हैजर्ड्स होते हैं वो किसी सुनसान क्षेत्र पर आते हैं जहाँ पॉपुलेशंस का और उसके डेवलपमेंट का कोई प्रभाव नहीं होता है। जैसे कि डेजर्ट एरिया के अंदर आता है, मरुस्थलीय प्रदेश के अंदर आता है कोई भी भूकंप, तो वहाँ ना लाइफ का लॉस होता है ना प्रॉपर्टी का लॉस होता है। लेकिन अगर यही अर्थक्वेक जो है वो किसी मेट्रोपॉलिटन सिटी में आता है तो उससे लार्ज स्केल्स के ऊपर लाइफ और प्रॉपर्टी का लॉस होता है। जब ये नेचुरल इफेक्ट ह्यूमन बीइंग पर अपना प्रभाव डालते हैं, उसको लॉस करते हैं, तो उस कंडीशंस के अंदर ये डिजास्टर बन जाते हैं। ये एक नेचुरल जो डिजास्टर होते हैं, प्राकृतिक आपदा जो होती है, उसका रूप धारण कर लेते हैं, संकट के रूप में ये मनुष्य के सामने आते हैं। तो इसमें यही हम पढ़ेंगे कि नेचुरल हैजर्ड्स और डिजास्टर क्या होते हैं। Natural hazards are element of circumstances of natural environment that have potential to cause harm to people or property or both.
प्राकृतिक संकट प्राकृतिक पर्यावरण में के हालात के वे तत्व हैं जो बदलाव के वे तत्व हैं जिससे जन जन यानी लोग और धन धन यानी प्रॉपर्टी दोनों को नुकसान पहुँचाने की संभावना इनके अंदर होती है। Potential causes harm of the people and property और बहुत दोनों को ये बड़े पैमाने पर हानि पहुँचाते। These may be swift or permanent aspects of the respective environment setting like current in the ocean, steep slope and unstable structure feature in Himalaya और extreme climate condition in disaster and glaciated areas. जैसे कि ओशियंस के अंदर जो हमारी करंट्स आती हैं, महासागर के अंदर धाराएँ आती हैं, हिमालय का अस्थिर जो लैंड फीचर्स हैं कि उसमें लगातार जो है वो बदलाव आते रहते हैं और उसका जो स्लोप है वो अधिक है। इसके जो फीचर्स है, जो स्ट्रक्चर है वो अस्थिर है, उसमें बदलाव होते रहते हैं। Himalaya and extremely climate conditions, वहाँ पर जो क्लाइमेट कंडीशंस हैं वो बहुत ही विषम हैं, एक्सट्रीमली हैं, विपरीत परिस्थितियाँ हैं। इन द डेजर्ट्स, जैसे कि डेजर्ट एरिया के अंदर टेम्परेचर बहुत अधिक हो जाता है, जबकि जो ग्लेशियर्स या स्नो कवर्ड एरिया है वहाँ टेम्परेचर बहुत अधिक कम हो जाता है। तो अधिक और कम ये क्लाइमेट कंडीशन जो होती हैं वो ह्यूमन बीइंग के अनफेवरेबल्स होती हैं। तो इस प्रकार की जो कंडीशंस होती हैं ये किसी रीजन्स पर होती हैं तो ये नेचुरल प्रोसेस होता है, लेकिन अगर यहाँ पर कोई भी ह्यूमन पर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता तो इस कंडीशंस तक ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो नेचुरल हैजर्ड्स होती हैं, प्राकृतिक आपदाएँ होती हैं। As compare to natural hazards, natural disaster आज are relatively sudden and cause large scale widespread death, loss of property and disturbance of the social system and life over which people have a little or no control. लेकिन जब ये नेचुरल हैजर्ड्स जो होते हैं ये लार्ज स्केल्स के ऊपर वाइड स्प्रेड डेथ कर देते हैं, बड़े पैमाने पर डेथ कर देते हैं, लॉस ऑफ प्रॉपर्टी, बड़े पैमाने पर प्रॉपर्टी का लॉस हो जाता है, हमारा सोशल सिस्टम जो होता है वो डिस्टर्बेंस हो जाता है और ये ह्यूमन बीइंग के कंट्रोल में नहीं रहता है, तो उस कंडीशंस के अंदर ये क्या बन जाता है, डिजास्टर बन जाता है, ये एक संकट की स्थिति उत्पन्न कर देता है। प्राकृतिक संकट जो है वो प्राकृतिक अप, जो आपदाएँ होती हैं उनकी तुलना में बहुत ही खतरनाक होते हैं, बड़े पैमाने पर जन धन की हानि करते हैं, सामाजिक तंत्र जीवन जो है वो अस्त व्यस्त हो जाता है और उन लोगों पर इसका बहुत कम नियंत्रण होता है, वो लोग जो हैं वो इसके इफेक्ट को रिड्यूस नहीं कर पाते। Generally disaster are generalize experience of people the world over and no two disaster are similar and comparable to each other. प्राकृतिक जो आपदाएँ होती हैं वो संसार भर के लोग जो हैं वो इनसे प्रभावित हैं, इनके अनुभव उन सबको हैं, किसी क्षेत्र पर किसी प्रकार के और किसी क्षेत्र पर किसी प्रकार के आपदाएँ जो हैं वो आती रहती हैं, जिससे वो लोग इनको अनुभव करते रहते हैं। परंतु कोई भी दो प्रकार की दो डिजास्टर होते हैं वो एक दूसरे से सिमिलर नहीं होते हैं, वो किसी न किसी रूप में एक दूसरे से डिफरेंट रहते हैं। Every disaster is unique in term of the local socio environmental factor that control it. हर एक प्रकार का जो डिजास्टर होता है वो सामाजिक, पर्यावरण आदि घटकों में एक दूसरे से डिफरेंट होता है और अलग होता है। In response of the generate and the way each social group negotiates with it. कोई भी प्राकृतिक आपदाएँ उत्पन्न होती हैं तो उनके जो सामाजिक पर्यावरणीय घटक होते हैं वो एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं और वो किस प्रकार से इनसे निपटते हैं। However, the opinion mentioned above the indicative of the three important things. ऊपर व्यक्त जो विचार हैं इनको तीन महत्वपूर्ण चीज़ें जो हैं वो प्रभावित करती हैं, वो इनके बारे में जानकारी देती हैं। इंडिकेटिव मीन्स जो इनको चिन्हित करती हैं वो हैं सबसे पहला firstly the magnitude, intensity, frequency and damage caused by the natural disaster have increase over the year. ये कह रहा है कि समय के साथ साथ जो है वो जितने भी नेचुरल डिजास्टर्स हैं इनकी मैग्नीट्यूड्स, मैग्नीट्यूड्स इनकी गहनता जो है, इंटेंसिटी जो इनके मैग्नीट्यूड इनके परिणाम, इंटेंसिटी इनकी जो गहनता है, एंड फ्रीक्वेंसी जो ये बार बार आते हैं, और इनके द्वारा जो डैमेज किया जाता है वो समय के साथ साथ लगातार बढ़ते जा रहे हैं। Caused by the natural disaster have increase over the year. समय के साथ साथ प्रतिवर्ष जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। Secondly, there is the growing concern among people the world over the deal with the means created by those so that the loss of human life and property can be minimize. इसके द्वारा किए गए नुकसान जो हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं। और दूसरा जो इसमें सेकेंडली दिया गया है, संसार के लोगों में इन आपदाओं द्वारा पैदा किए हुए जो डर है, जिसके कारण से ये पैदा हो रही हैं, ये डर और चिंता है वो लगातार बढ़ती जा रही है। Created by those of the loss of human life and property can be minimize. अब इनमें आता है कि इससे जान और माल की क्षति को कम करने के लिए क्या रास्ता अपनाया जाए, कैसे रास्ता ढूंढा जाए। And finally, significant change have taken place in the pattern of natural disaster over the year. और इन प्राकृतिक आपदाओं के प्रारूप में जो समय के साथ साथ अंतर आ रहे हैं, इन में महत्वपूर्ण जो परिवर्तन आया है, इनको समझ करके और इनसे बचने के लिए हमें उपाय ढूंढने चाहिए। इसमें हमने एक ऊपर पॉइंट पढ़ा था, what is difference between natural hazards and disaster. तो नेचुरल हैजार्ड्स और डिजास्टर क्या होते हैं, इनको सिंपल वे में आप देख लें, ऊपर भी बता दिया था वैसे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं नेचुरल हैजार्ड्स क्या होते हैं। Natural hazards are element of circumstances in the natural environment that have the potential to cause harm people और प्रॉपर्टी और बोथ। नेचुरल जो हैजार्ड्स होते हैं ये मनुष्य के जीवन पर, लोगों को, प्रॉपर्टी और दोनों को हानि पहुंचाने की क्षमता रखते हैं। तो मीन्स क्षमता रखते हैं, उनसे लॉस हो सकता है, लॉस हुआ नहीं है, लॉस हो सकता है, वहाँ तक ये प्रोसेस होता है, तो ये नेचुरल हैजार्ड्स होते हैं। लेकिन जब इनसे लॉस हो जाता है तो ये डिजास्टर बन जाते हैं। As compared natural hazards, natural disaster are relatively sudden and cause large scale widespread death, loss of property and disturbance of social system and life over which people have a little or no control. लेकिन जब इस नेचुरल हैजर्ड्स का इफेक्ट ह्यूमन बीइंग की लाइफ पर, प्रॉपर्टी पर बड़े पैमाने पर डेथ होती है, बड़े पैमाने पर प्रॉपर्टी का लॉस होता है, सोशल स्ट्रक्चर डिस्टर्बेंस हो जाता है और इसको कंट्रोल करना ह्यूमन के लेवल से बाहर हो जाता है, तो उस कंडीशंस के अंदर ये डिजास्टर का रूप ले लेता है। तो ये क्या ले लेता है, डिजास्टर का रूप ले ले सक ले लेता है। इस प्रकार से हम इन दोनों में डिफरेंस कर सकते हैं कि जब नेचुरल प्रोसेस होता है लेकिन उस पर लाइफ और प्रॉपर्टी पर कोई लॉस नहीं होता है तो वो हैजर्ड्स तक, तक सीमित रहता है। लेकिन जब किसी रीजन्स पर इस नेचुरल हैजर्ड्स का इफेक्ट्स उसके बड़े पैमाने पर डेथ का रीजन बनता है, लार्ज स्केल्स पर प्रॉपर्टी का लॉस होता है, सोशल स्ट्रक्चर डिस्टर्बेंस हो जाता है और इनके इफ़ेक्ट को कंट्रोल करना ह्यूमन के लेवल में नहीं रहता है, उसकी बस की बात नहीं रहती है, तो ये डिजास्टर बन जाता है।